अगर गणे जी महाराज आपके घर में आ रहे हैं, भगवान कृष्ण आपके घर में आ रहे हैं, भगवान राम आपके घर में आ रहे हैं, सद्गुरु आपके दरवाजे प्रवेश कर रहे हैं, तो दरवाजे के दोनों कोने पर दोनों दिवाल के साइड में तो स्वस्तिक बनना चाहिए एक हल्दी का एक कूँकू का और स्वस्तिक बनाकर जब गणे जी प्रवेश करें आपके घर के अंदर तब दो घीके दिये दोनों और जलना चाहिए रिद्जि सिध्धी के लिए तब प्रवेश मेरे गणे जी महाराज सीधा चरंड अंदर रखकर प्रवेश क करिए और गणेजी की स्थापना करिए और इस थापना के समय पर दो बिंदी जहां गणेजी बेठें साइड बे कोई दिवाल हो तो एक हल्दी की एक कुंकु की बिंदी जरूर लगाए क्यों जब आखरी दिन हम अनंच तुर्दशी के दिन गणेजी को जब बिदा करें तो ये रिद्धी और ये सिद्धी ये कुंकु और हल्दी की बिंदी नहीं ये रिद्धी और सिद्धी हैं पहुए हमारे घर में रह जाए भले बेटा काम पर चले जाए गनेजी को जब धर में प्रवेश दो गनेजी को जब घर में प्रवेश दो तो गनेजी का मुक आप क्य जिसने अपने जीवन काल में आप पहले दी कता में कहा था एक आउले का ब्रक्ष एक गनेजी की मूर्थी आउले का ब्रक्ष गनेश की मूर्थी ये दो चीजे कैसी है जिसको एक पुवेर का श्टेचु भी आता है जिसको कंद्य पर पोटली रख्यूई इस्टेचु आता है गन्जबावा रहसु क्या बोचते हैं हम लोग करते हैं पुवेर इस्टों चीजे बोलते हैं यदि गनेश की मूर्थी गनेश की प्रतीमा गनेश का फोटो हम किसी वो गिफ्ट में दे रहेते हैं तो हमारे घर की संपदा उस तारीक को लिखकर रखना उसके बाद में दीड़े दीड़े चिन होने लगती है संपदा तिकती नहीं है एक रुप्या कमाओगे सबर रुप्या कर जोए और घर के हर जगहाँ पर गनेश की मूती नहीं लगाना जी धर का फूता हर जगहाँ पर नहीं लगाना है जहाँ पूजन करते हो वहाँ लगालो जहाँ इसमेन करते हो वहाँ लगालो चल जाएगा पर सारे घर में ना जाने कौन कौन सी दिशा में और यहां तक कहीं लोग साल भर गनेजी रखते हैं कौन से भी निवेदाने रखो मना नहीं है पर गनेजी दुरकना कोन सी दिशा में चाहिए उसका भी शास्त्रप्रमान बढ़नां करता है मारत लातिस में गनेजी का मुख आपकी ओर हो, कल्सिक नियम लेना, शमी के भी व्रक्च की पत्ती, जैसे ये बेलपत्र होता है, शिव को और गनेश को बेलपत्र, शमी पत्र समर्पित होता है, आपको कधा में बर्णन किया था, तेतिस कोती देवताओं को भले बेलपत्र नहीं चरेगा, पर तेतिस कोती देवताओं को समी पत्र चरता है, और उसमें एकरेजी महराज और बावा भुले नाथ, इन दोनों को समी समर्पित होता है, शमी पत्र समय की तो, तथा में पहले भी वर्णन किया, अच्छी द आपको, ये शिवलिंगे, समझ लेना बहुत चरतस जंकरजी का पूरा परिवार शिवलिंग के आसपास में है, शंकरजी की पांच लरकिया, जो उपर से जल नीजी गिरा रही है, ये जया, विष्टधा, शामरी-बारी, दोट अली और देव, ये शंकरजी की पांच लरकिया, जिन का नाम लेका सोने से राक्तरी में न जिने जी का स्थान लेवत भाग में कारति के का स्थान दीच में शंतर जी की सफसे छोटी लड़की असुख सुंदरी का इस्थान शिव करती है और गनेश श्रीत रपनस्मेंड कर रहे हैं और तल से चतुर्थी लग रहे हैं जिसके घर में संपुदा की कमी परती हो विमारी शमी की पत्ती जहां गने जी का स्थान है वहाँ पर पाच समी पत्र पाच समर्पित करें और संकर जी की उपर तीन समी पत्र समर्पित करें बहुत ध्यान देना पाच समी पत्र जहां गनेजी का स्थाने शिविलिंग में वहां समर्पित करें तीम समी पत्र शिविलिंग के उपर समर्पित करें एक समी पत्र संकर जी की चोखट पर लेप्त भाग में जाते समें आपका उल्टा हा जन्मंदर से निकलो तो उल्टी पर लेफ्ट भाग में संकर्जी की चोकड पर समरपित कर एक समीपत और महराज इखिभी का तिर्या जहां लेफ्ट भाग में आपने समीपत रखा है मंदर में न दिया लगाकर बहार की जहां समीः पत्र रखा है उसके एक्थि साइड में एक घी का दिया लगाती ही जी है। केवल गनेश चतूती से लेकर 15 particulशी टक गनेश पुराण कती है भगवान गनेश जी का मोरुध हज का मयुरुध हज गनेश का नाम लेकर जो ये दीप शमी पत्र चरा देता है उसके घर से कभी रिती सिद्धी नहीं जाती बेखो प्रतिश्टा नहीं जाए करकर देखना अगले साल तक आपका प्यपार कितना चलता है हमको पताना जरूर करके देखो एगवा गनेश पुरान का शिव महा पुरान का ये प्रसंद करिए जीवन में उतार दिया चतोर घीजले कर अरण चतुदशी तर गनेशी का मूल इस्थान आपको बिनेशी की मोती पचराने का नहीं बगए क्यों नहीं बोग रहा है चोकि गनेशी की आप प्रति ये वहां बेनेशी सदा पर आजमान है और देखो ये दस दिन में अगर आपने शमी पत्र बिल्कुल मन से समर्पित करा है ना तो मेरा विश्वास कहता है शिव महा पुरान का मेरे बाबा विश्वनात की प्रपा कहती है मेरा मन कहता है दस दिन के अंदर आप समी प्यान हें क्या फाइदा हुआ आपको दस दिन के अंदर बोन नदर तर तर देखिये शिविस मर भगजवान गनेश शिवित तीसरा क्रमव जनेशी की मूर्ती जब लेकर आओ तकले में जनेव के रूप में या तमर पर सर्व जरूर होना चाहिए धरेजी की मूर्ती में ज पर देने में पीछे हाठ ते ही नहीं है। कने जी की मोटी में कंदे पे जन्यों की रूप में साफ हो या पेट पर कमर पर सांफंदा हो तो संपदा देने में कमी नहीं रखी। अपार संपदा। शिव कुरान डैकती है चाहे सों मार टरो मंदलार करो बुदभार करो है कादसी करो पर दोश कर दोश करो तवारी मरजीब पर जोगरत करो पर तुम्हारे चेहरे पर उस बृत? मैं प्रसंसा होना चाहिए आलवोन चेहरे पर पर संद्धानक नहीं हो भगवान उस बृत के लिए ये कर रहे हैं बने के लिए ऑना च्छाइए वहांट्र हांई नए इस थी क्वारा LAUGHTER आप EPA वह थाँए रित रहे ह्लेधश कर रहे हैं तो दोनों कॉने निए दोनों सीघ है दोनों और ना चाहिय Gymn तक परवेश मेरे गने जी महाराज सीधा चरण अंदर लगतर परवेश करिए और गने जी की स्थापना करिए और इस थापना के समय पर दो बिंदी जहां गने जी बेठे साइर कोई दिवाल हो तो ये खल्दी की एक कूपो की बिंदी जरूर लगा है क्यों जब आकरी दिन हम पनंचतू दर्शी के जिन कनेजी को तो बिदा करें तो ये विढ़िधी और ये सित्धी यह कूंपो और हल्दी की बिंदी नहीं ये भिंदी और सित्धी है बहुए हमारे घर में रह जाये भले बेटा काम पर चले जाये क्या होता है रिद्दीशिद्धी हम सा golden जी के विस्जर्जन कर देते हैं अगर ढूर बिंदी नहीं ललाते इतो तो रिद्दीशिद्धी eg favor में रएजाती है सकत्राईभर जाती है उसकुर रखो संकर जी की का प्रगर तो आपको नहीं मनूंगी गणेजी का फिरी देते हैं हमने का गणेजी फिरी रहने का के बले समय होता है एक टाइम होता है एक पल होता है एक घड़ी होती है कि गणेजी महराज आमारे घर में आगे गणेजी की सबसे पहली जो आर्थी हो उस आर्थी के समय पर अगर धूप बत्ती जलाई जाए या गोबरी को जलांकर उसमें गूगल छोड़ी जाए और गूगल छोड़ने के बाद गणेजी का नाम धुरूम बन कर दिया जाए तो गणेजी को तुमारे घर की पूझा सुइकार करना पड़ती है बसको समय हमचा हेलो फ्रेंड्स आपको या जानकर या चला है तो प्रीज लाइक शेर और सब्सक्राइब में चैनल थैंक यू फर वाचिंग मैं वीडियो